जय हिंद एवरीवन। आप पूरे भारत में किसी भी राज्य से हो, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, अगर आप इस बार अग्निवीर का भर्ती देखने वाले हो ना तो ये वीडियो आपके लिए है। अगले बार जो अग्निवीर का भर्ती कराया गया था उसमें जो नियम कानून लगाया गया था ना, उससे ज़्यादा नियम कानून इस बार लगाया जाएगा। और ये मैं अपने पास से नहीं बोल रहा हूँ, अभी एक न्यूज़ के माध्यम से बहुत सारी चीज़ों को बताया गया है, वो सारी चीज़ों को मैं आप लोगों को समझाने का कोशिश कर रहा हूँ। और जो न्यूज़ पेपर है ना, वो पूरा का पूरा न्यूज़ पेपर मैं अपने WhatsApp चैनल में भेज दूंगा और मैं अपने टेलीग्राम चैनल में भी भेज दूंगा। जितने लोग अभी तक मेरे WhatsApp चैनल में नहीं जुड़े हो तो पता नहीं आप किस दुनिया में जी रहे हो यार। मेरा WhatsApp चैनल एनडीसी के नाम से है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग वहां से जाकर मेरे WhatsApp चैनल में जुड़ जाना। ये न्यूज़पेपर मैं अपने WhatsApp चैनल में भेज दूंगा, ठीक है ना। अगले बार जो अग्निवीर का भर्ती कराया गया था ना, तो मतलब उसमें जो नियम कानून नहीं लगाया गया था, इस बार वो नियम कानून लगाया जाएगा। मेरा पूरा बात समझने का कोशिश करना। देखो मैं छोटी छोटी पॉइंटों पर बहुत ज़्यादा ध्यान देता हूँ। दो हज़ार तेईस में जो अग्निवीर का भर्ती कराया गया था उसका ये प्रक्रिया था, मतलब जिस दिन से ऑनलाइन होना शुरू हुआ, जिन लोगों का ऑनलाइन हो गया, ऑनलाइन होने के बाद जब एडमिट कार्ड निकल गया तो सभी लोग पेपर देने गए। पेपर देने के बाद जब उसका रिजल्ट निकला तो काफ़ी सारे लोगों को पेपर में पास किया गया। उसके बाद से दौड़ के लिए बुलाया गया, जब दौड़ और हो गया, बीम उम हो गया, जिग जग बैलेंस हो गया, उसके बाद से मेडिकल हुआ, ठीक है ना। मेडिकल होने के बाद कुछ लोगों को री मेडिकल मिला और कुछ लोगों को मतलब वहीं पर मेडिकल में फिट कर दिया गया। उसके बाद से मेडिकल में जितने लोग फिट हो गए तो अब उन लोगों का फाइनल मेरिट लिस्ट आ जाएगा। लेकिन इस बार 2024 से 25 में जो अग्निवीर की नई भर्ती होने वाली है ना, तो इसमें कुछ और जोड़ा गया है, ठीक है ना। वो क्या जोड़ा गया है वो भी मैं आप लोग को अभी पूरा बता रहा हूँ, पूरा बात बता रहा हूँ, ठीक है ना। जब मेडिकल हो जाएगा, मेडिकल के बाद एक और प्रक्रिया कराया जाएगा, ठीक है ना। और ऑनलाइन कराने का फीस पता है कितना लिया जाएगा, पाँच सौ पचास रुपया कर दिया गया है। और ये मैं अपने पास से नहीं बता रहा हूँ, न्यूज़ के माध्यम से बताया जा रहा है कि इस बार अग्निवीर का पाँच सौ पचास रुपया एप्लीकेशन फीस लगेगा। और एक समय ऐसा था ना, इंडियन आर्मी का भर्ती होता था तो एक भी रुपया एप्लीकेशन फीस नहीं लगता था। जो लोग पहली बार ऑनलाइन कराने जाते थे ना तो उन लोगों का चालीस से पचास रुपया लग जाता था, बाकी किसी का एक भी रुपया फीस नहीं लगता था। जो लोग ऑनलाइन करते थे वही लोग चालीस पचास रुपया लेते थे। और आज ऐसा समय आ गया है कि पाँच सौ पचास रुपया एप्लीकेशन फीस देना पड़ेगा और साथ ही साथ हम लोग को जीएसटी भी देना पड़ेगा और वो हम ही लोगों के जेब से वो पैसा कटेगा, ठीक है ना। ऐसा न्यूज़ के माध्यम से बताया जा रहा है। आने वाले समय में चुनाव आने वाला है तो शायद जो नेता विधायक है ना, उन लोगों का पैसा खर्च हो गया है, इसलिए वो लोग सोच रहे हैं कि जितने भी स्टूडेंट तैयारी कर रहे हैं तो इन्हीं लोगों से पैसा ले लिया जाए। मतलब इन लोगों से जब पैसा ले लिया जाएगा तो चुनाव में फिर गांव-गांव में वो लोग बांटेंगे। हो सकता है यही रीजन हो सकता है, नहीं तो फिर क्या जरूरत है इतना ज़्यादा फीस करने का। अभी जो भी न्यूज़ में लिखा गया है सबसे पहले न्यूज़ को देख लेते हैं, उसके बाद से मेडिकल के बाद जो जांच होगा उसको समझेंगे, ठीक है ना।
ये रहा पूरा का पूरा न्यूज़ पेपर। देखो यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है अग्निवीर भर्ती आवेदन शुल्क के साथ देना होगा जीएसटी। और नीचे इस न्यूज़पेपर में अग्निवीर भर्ती से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ों को बताया गया है। मैं आप लोगों को पूरा का पूरा बात समझाने का कोशिश कर रहा हूँ। यहाँ पर लिखा गया है कि साल 2024 के लिए अग्निवीर भर्ती प्रक्रिया शुरू हो चुकी है, आवेदन शुल्क के साथ ही जीएसटी भी देना होगा।
आवेदन शुल्क के साथ ही जीएसटी भी देना होगा। और नीचे लिखा गया है कि नोटिफिकेशन जारी कर दी गई है। वही ज्वाइन इंडियन आर्मी के ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से जो बताया गया है कि फरवरी के पहले सप्ताह से अग्निवीर का ऑनलाइन चालू हो जाएगा, तो वही बताया जा रहा है कि नोटिफिकेशन जारी कर दी गई है। फिलहाल थल सेना और वायु सेना ने भर्ती के लिए आवेदन भी मांग लिया है। प्रवेश शुल्क जहां पाँच सौ पचास रुपये है। अब देखो पाँच सौ पचास रुपये इस बार ऑनलाइन कराने जाओगे ना तो पाँच सौ पचास रुपये लगेंगे, इस न्यूज के माध्यम से साफ साफ बताया जा रहा है। और आगे लिखा गया है कि वहीं इस पर जीएसटी भी अभ्यर्थी को ही देना होगा। थल सेना में बतौर अग्निवीर भर्ती के लिए सेना भर्ती केंद्र अंबाला के तहत अंबाला, कैथल, कुरुक्षेत्र, करनाल, यमुनानगर, पंचकूला और चंडीगढ़ के पुरुष अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं, जबकि दिल्ली, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश एवं चंडीगढ़ की महिला अभ्यर्थियों के लिए पंजीकरण है। देखो इस न्यूज के माध्यम से भी एक डेट बताया गया है, ठीक है ना। इस न्यूज के माध्यम से बताया जा रहा है कि 8 फरवरी से मतलब ऑनलाइन चालू हो जाएगा और 21 मार्च इसका लास्ट डेट रहने वाला है। यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है। आगे लिखा गया है आगे लिखा गया है कि दूसरी ओर वायुसेना में बतौर अग्निवीर भर्ती के लिए भी के लिए भी अभ्यर्थी 6 फरवरी तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। मतलब वायुसेना का तो ऑनलाइन चालू है, तो वायुसेना का लास्ट डेट 6 फरवरी रहने वाला है। और थल सेना का बताया जा रहा है कि 8 फरवरी से चालू होगा और लास्ट डेट 21 मार्च रहने वाला है। आगे बताया जा रहा है कि इन भर्ती के लिए भीड़ ज़्यादा न हो, इसके लिए दो चरणों में अभ्यर्थी के नाम पर फाइल किए जाएंगे। आगे लिखा गया है, यहाँ पर देखो इसको आप लोग ध्यान से देखना, ठीक है ना। यहाँ पर मोटी हेडिंग में लिखा गया कि पाँच सौ पचास रुपये शुल्क के साथ जीएसटी भी ऑनलाइन ही कटेगा अभ्यर्थी की जेब से। इस पॉइंट को आप लोग देखो, एक तो पाँच सौ पचास रुपया ऑनलाइन कराने का दोगे और आप ही लोगों के जेब से इसके साथ जीएसटी भी कटेगा। सरकार कितना पैसा कमाना चाहती है यार। यहाँ आगे लिखा गया है कि आई स्कैन से लेकर डोप टेस्ट तक पहुंच चुकी है अग्निवीर भर्ती प्रक्रिया। नीचे लिखा गया है कि आंखों के स्कैन से डोप और टेस्ट तक प्रक्रिया अग्निवीर भर्ती के लिए सेना द्वारा आई स्कैन से लेकर डोप टेस्ट प्रक्रिया तक को अपनाया गया है। साल 2022 में पहली बार आंखों के रेटिना का स्कैन किया गया। इस भर्ती जैसे जब आप अग्निवीर का पेपर देने जाओगे ना तो वहाँ पर जैसे आपके जो आंख रहेगा ना, मतलब वहाँ पर काफ़ी सारा ये डोप जैसे टेस्ट लगाया गया रहता है और वहाँ पर देखना रहता है, तो वही जैसे आंखों का टेस्ट होता है, ठीक है ना। वो स्कैनिंग इसलिए करते हैं सब, जब भर्ती में जाओगे तो वहाँ पर भी होगा, जैसे फर्जीवाड़ा ना हो पाए इसके लिए स्कैन किया जाता है। यहाँ पर देखो लिखा गया है कि इस भर्ती में हरियाणा में करीब 200 से अधिक फर्जीवाड़े केस सामने आए थे। 2022 में जो भर्ती हुआ था, जब आंखों के रेटिना का स्कैन किया गया ना, तो हरियाणा में 200 से अधिक फर्जीवाड़े मतलब सामने आए थे।
आगे लिखा गया है कि जहां पर अग्निवीर भर्ती के लिए कागजातों में फेरबदल किया गया या फिर दूसरे के स्थान पर फिजिकल टेस्ट देते पकड़ा गया। इसके बाद 2023 में भर्ती के लिए डोप टेस्ट को अपनाया गया ताकि पता चल सके कि फिजिकल टेस्ट को क्लियर करने के लिए कहीं कोई नशा या अन्य दवा तो नहीं ली गई है। नई भर्ती को लेकर जो कुछ भी लिखा गया था वो पूरा का पूरा बात मैं आप लोगों को बता दिया हूँ। साथ ही इस बार अग्निवीर का भर्ती देखने वाले हो तो इसको भी एक बार आप लोग अच्छे से समझ लो। यहाँ पर लिखा गया है मानसिक जांच परीक्षा, इस बार मानसिक जांच परीक्षा भी हो सकता है क्योंकि नीचे इसके बारे में बताया जा रहा है, बोला जा रहा है कि हम आपको बता दें कि यहाँ सेना रहेगा, ठीक है ना। सेना सूत्रों का कहना है कि सेना, यहाँ पर भी सेना रहेगा, सेना में भर्ती होने वाले उम्मीदवारों को इस साल अनिवार्य रूप से मानसिक जांच परीक्षा से गुजरना होगा। देखो साफ साफ बोला जा रहा है कि सेना में भर्ती होने वाले उम्मीदवारों को इस साल अनिवार्य रूप से मानसिक जांच परीक्षा से गुजरना होगा। इस पर तीन में पैरा, ये जो पैरामीटर के बारे में बताया जा रहा है ना, इसका काम यही है, जैसे बोला जा रहा है कि उसमें खुद को नुकसान पहुंचाने की प्रवृत्ति तो नहीं है, दूसरा दूसरों को नुकसान नहीं पहुंचाएगा, और तीसरा सामाजिक रूप से उसकी प्रवृत्ति नकारात्मक तो नहीं है, जैसे उसके दिमाग में जैसे सनकी टाइप का आदमी नहीं है, मिला जुला कर यही कहना चाहता है, ठीक है ना। उसके बाद से बोला जा रहा है कि इन तीन पैरामीटर पर खरा उतरने के बाद ही उसे सैनिक बनने का मौका दिया जाएगा। पर बताया जा रहा है कि सेनानी मानसिक जांच के लिए एक मॉड्यूल तैयार किया है, उसमें उपरोक्त जो हमने ऊपर तीन पैरामीटर बताए हैं वह लागू रखे हैं। मेडिकल जांच के दौरान ही, जैसे काफी सारे लोगों के मन में ये चल रहा होगा कि ये परीक्षा कब होगा, जैसे मान लो पहले पेपर होगा, उसके बाद से दौड़ हो जाएगा, उसके बाद से मेडिकल होगा, तो मेडिकल जांच होने के दौरान ही ये परीक्षा पूरी होगी। जब मेडिकल हो जाएगा ना उसी टाइम अभी जो ऊपर मैं आप लोगों को तीनों बात बताया हूँ वो परीक्षा पूरी होंगी। वो देखा जाएगा कि किसी इंसान के अंदर मतलब नकारात्मक सोच नहीं ना है, जैसे सनकी टाइप का नहीं ना है, जब मेडिकल होगा उसी टाइम देखा जाएगा।
पूरा वीडियो देखे होंगे उनको पूरा का पूरा बात बिल्कुल आसानी से समझ में आ गया होगा। इस बार जो अग्निवीर का ऑनलाइन होने वाला है ना मेरे भाई, बोला जा रहा है कि पाँच सौ पचास रुपये एप्लीकेशन फीस लगेगा। तो सरकार स्टूडेंट लोगों से पैसा कमा रही है, सरकार को लग रहा है ना ये जितने भी स्टूडेंट तैयारी कर रहे हैं इन लोगों के पास बहुत ज़्यादा पैसा रखा हुआ है, इसलिए सरकार पाँच सौ पचास रुपये एप्लीकेशन फीस कर दी है। और जो मेडिकल के बाद कराया जाएगा वो भी मैं आप लोगों को बता दिया हूँ। बस देखा जाएगा ना कि मतलब जो लड़का तैयारी कर रहा है, मतलब सारी चीज़ों को तो पास कर चुका है, उसके अंदर ये एक्टिविटी नहीं ना है, जैसे सनकी टाइप का लड़का नहीं ना है। आप लोग देखे होंगे मतलब जो लोग अग्निवीर में भर्ती हो रहे हैं बहुत ज़्यादा ये सुनने को मिल रहा है कि अपने आप वो लोग गोली मार दे रहे हैं, या मतलब जो अधिकारी लोग रह रहे हैं उन लोगों का खोपड़ी छेद कर दे रहे हैं वो लोग। तो मतलब वही जाँच किया जाएगा कि भाई मानसिक संतुलन सही है कि नहीं है। अगर वहाँ से कुछ दिक्कत होगा ना तो वहाँ से भी आप लोगों को रिजेक्ट किया जा सकता है। वो प्रक्रिया कब होगा, बताया जा रहा है कि मेडिकल के बाद वो प्रक्रिया होगा। इस बार जो भर्ती कराया जाएगा मतलब दौड़ और जब पास कर दोगे मेडिकल होने के बाद से मतलब पूरा का पूरा, अब पता नहीं किस माध्यम से वो लोग जांच करेंगे, लेकिन वो लोग जांच करेंगे, ठीक है ना। जब न्यूज़ के माध्यम से संकेत दे दिया गया है तो वो लोग जांच करेंगे। तो भाई कोई नशा वशा करके आप लोग को नहीं दौड़ना है, नहीं तो उधर काफ़ी ज़्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ जाएगा, ठीक है ना। बाकी जितने लोग भी तैयारी कर रहे हो, आप लोगों के हाथ में कुछ भी नहीं है भाई, आप लोगों का मजबूरी है, आप लोगों को मेहनत करना है, किसी तरह से पेपर पास करना है और दौड़ मारकर मतलब एक नौकरी ले ले ही लेना है, ठीक है ना। तो अब देखते हैं आगे क्या होता है, जो कुछ भी होगा मैं आप लोगों को बताता रहूँगा। छोटी सी छोटी बात भी हमारे सामने आएगी ना तो उन सारी चीज़ों को मैं आप लोगों को पूरा विस्तार से बता दूंगा। चलो ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।